नमस्कार, NewsClick में आपको, आप सबको मैं स्वागत कर रहा हूं। मैं परंजॉय गुहा ठाकुरता। आज का चर्चा का विषय है कि जो निजी कंपनी बड़े-बड़े मकान बनाते हैं गैर कानूनी तरह से, कैसे बनाते हैं, कैसे मुनाफा कमाते हैं। और आप सबने जरूर सुना होगा और आपने टेलीविजन के छोटा पर्दा में देखा होगा, एकदम तमाशा बन गया। कब की बात कर रहा हूं? अगस्त 9 तारीख के दिन सारे टेलीविजन कैमरा Noida पहुंच गए, क्योंकि वहां पे Supertech twin towers supreme court के आदेश के बाद एकदम जमीन में ध्वंस हो गया। कुछ मिनटों में जो मकान बनाने में पत-, पता नहीं कितने साल लगा। ये करना चाहिए या नहीं चाहिए? अदालत का क्या भूमिका है? और जो नियंत्रण करने वाला, जो, जो रेरा बोलते हैं, रियल एस्टेट रेगुलेटरी अथॉरिटी, जो हिंदी में कहेंगे रियल, रियल एस्टेट नियामक जो प्रा-, प्राधिकरण, इनका क्या भूमिका है? और ये जो गठबंधन है, जो बड़े-बड़े बिल्डर है उनके साथ जो सरकारी ऑफिसर, इस विषय के ऊपर आज मेरा साथ NewsClick के स्टूडियो में है और मैं बहुत गर्वित बोध करता हूं उनको बुलाने के लिए, राजीव भूषण सिन्हा जी, 1983 बैच का Indian audit and account services की अफसर है, जो CAG, controller and auditor general of India, Bharat के जो नियंत्रक और महालेखा परीक्षक दफ्तर में उन्होंने बहुत दशक काम किया। वहां से उन्होंने रिटायर किया as director general direct taxes. देश विदेश घूम के आए हैं सिन्हा जी, यूनाइटेड नेशंस के लिए, लाइबेरिया से न्यूयॉर्क पढ़ाते हैं। कुछ सालों के लिए बिहार का रेरा के मेंबर थे भी, और आज एक तरह से सिन्हा साहब एक खोजी पत्रकार भी बन गए। प्रोब में, पायनियर में, इंफ्रा लाइव में उनका लेख आ रहे हैं। सिन्हा जी धन्यवाद। NewsClick का दर्शक, on behalf of all the viewers I welcome you.
Thank you, धन्यवाद।
ये कहानी से हम शुरू करते हैं।
जी।
ये जो सु, ये सुपरटेक का जो ट्विन टावर था Noida में, new Okhla industrial development area, इनका अथॉरिटी, इसका बिल्डिंग प्लान में लिखा था कि 14 टावर होगा और हर टावर में 9 मंजिल होगा।
जी।
बाद में 40 बन गया। ये जो 14 टावर में 40 मंजिल बन गया।
एक दशक लगा वहां का जो रेजिडेंट है, the Supertech Emerald Court Society, अदालत से, इलाहाबाद से सुप्रीम कोर्ट, सबसे उच्च न्यायालय गया। 2012 में इलाहाबाद का जो उत्तर प्रदेश का हाई कोर्ट बोला डिमोलिश कर दो चार महीने के अंदर, और नोएडा अथॉरिटी इसका खर्चा लेगा। फिर ये सुप्रीम कोर्ट चला गया, सबसे उच्च न्यायालय। बहुत सारे कारण के लिए एक साल लग गया ये बिल्डिंग को डिमोलिश करने के लिए। सुप्रीम कोर्ट भी बोला था अगस्त 2021 में तीन महीना में डिमोलिश कर दो, फिर भी एक साल लगा।
जी।
और जब ये demolition हुआ तब तो एकदम तमाशा बन गया।
जी।
हर टेलीविजन चैनल में लाइव दिखा रहे थे। ये पूरा जो घटना हुई है, हम क्या शिक्षा ले सकते हैं?
हाँ, ये हिंदुस्तान में लिविंग मेमोरी में फॉर लास्ट फ्यू ईयर बहुत ही पहली बार हुआ है, सबके सामने हुआ है, आँख के सामने हुआ है। ये कॉन्फिडेंस देता है आम जनता को कि गलत करने वालों की हमेशा हर समय नहीं चलेगी। जो ये मान के चलते हैं कि बिल्डिंग बन गया तो अब टूटेगा नहीं, किसी भी तरीके से बना लें, तो वो शायद उस स्थिति या उस मैसेज को अब हर बिल्डर दोबारा तिबारा चौबारा सोचेगा कि साहब गलती करने से शायद बच नहीं पाएंगे। But at the same time I feel कि साहब जो हुआ है, ये कोर्ट ने बहुत मार्के का काम किया है। आप हाई कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट ने जो आदेश दिया और इलाहाबाद हाई कोर्ट के जजमेंट को करीब करीब सात साल के बाद भी अपहेल्ड किया, और वो अभी ये demolition एक आधा ही हम काम हुआ है। इसके क्यों demolition हुआ, उसके पीछे क्या कारण रहे हैं, क्या कोल्यूजन रहा है बिल्डर्स और डिफरेंट गवर्नमेंट अथॉरिटीज़ के बीच में, जिसके चलते बिल्डिंग खड़ा हुआ और उसको तोड़ना पड़ा एक भारत जैसे गरीब देश के लिए, उसके पीछे भी हम
ये ये आपने बिल्कुल ठीक कहा। देखिए, ये मकान बनाने के लिए गैर कानूनी तरह से बनाया, मान लिया, मगर करोड़ों रुपया खर्चा हुआ
ये पाँच सौ करोड़, तो उनका कहना है कि फाइव हंड्रेड करोड़ का उनका
और फिर ये पैसा एक तरह से एकदम जमीन में मिट्टी आज हो।
मिट, मिट, मिट गया। हाँ
और आपने जैसे किया, सुप्रीम कोर्ट उन्होंने कहा कि there is a nexus, there is a nexus कोल्यूजन यानी कुछ समझौता था, गोपन समझौता था सरकारी अधिकारी और ये बिल्डर के बीच।
जी।
तो ये तो हम सबके नाम सुन गया सुपरटेक सुपरटेक सुपरटेक, मगर ये सरकारी अधिकारी कौन है?
दूसरे लोग हाँ ये इस पे जी इस पे
और ये हम बोल रहे कि हाँ इतना लंबा मकान बनाया, कुतुब मीनार एक ऐतिहासिक इमारत से भी ऊंचा, इसको आपने ध्वंस कर दिया।
जी आपने कहा सही कहा कि ये बिल्डिंग 2004 में लैंड इनको मिला था। इनको शुरू में प्रोजेक्ट बनाया था इन्होंने चौदह टावर्स का नौ तल्ले का इनको बनाना था। ये 2005 में इनका प्लान अप्रूव हुआ था और 2005 में अप्रूव होने के बाद जो कि करीब करीब अड़तालीस हज़ार स्क्वायर मीटर बोलते हैं, बारह एकड़ लैंड पे ही बनना था प्रोजेक्ट।
जहां पे बच्चों का खेलने खेल कूद के लिए जगह था, कोई हरियाली ग्रीन बेल्ट होना चाहिए था।
हाँ ये शुरू में था। तो अभी हाँ ये ये कभी एक पीरियड हुआ करता था जब कुछ लोगों शायद सत्ता से काफ़ी नज़दीक थे और ये नहीं है कि पहला हुआ है। अभी जस्ट दो साल पहले ही सुपरटेक को की एक हज़ार फ्लैट्स सुपरटेक जार नाम का प्रोजेक्ट है जो कि ग्रेटर नोएडा में ही है, जिस पे उनको साढ़े आठ सौ फ्लैट बनाने का परमिशन दिया था, उन्होंने उन्नीस सौ फ्लैट बना लिया। जब कुछ लोग गए उसके अगेंस्ट में तो बोलते हैं कि हमने अप्रूवल के लिए प्लान दिया है। उस समय भी हाई कोर्ट काफ़ी, इलाहाबाद हाई कोर्ट ने काफ़ी कुछ बोला, उसको सब सील करा दिया था प्रोजेक्ट को। एक हज़ार फ्लैट ज़्यादा बनाए थे वो, उसको सील किया था। फिर उसके बाद जैसे आप कहें कि भाई भारत एक गरीब देश है, बहुत मुश्किल है मकान लेना, एक मकान लेने के लिए लोगों की ज़िंदगी बीत जाती है, तीस तीस साल चालीस चालीस साल काम करके जो पैसा इकट्ठा करते हैं उसमें लगाते हैं। तो अंत में उस प्रोजेक्ट में किसी तरीके से शायद गवर्नमेंट को डायरेक्शन देकर उसको I don't know exact whole detail, but then लगता है कि उसको इन लोगों ने किसी तरह से डिसील किया।
मैं मैं थोड़ा एक कॉन्ट्रेरियन बात आपको हाँ। करना चाहता हूँ। बहुत लोग का कहना है कि ठीक है, भारत गरीब देश है, ये किसका संसाधन है, देश का संसाधन है, ठीक है, गैर कानूनी तरह से आपने बनाया।
हाँ। जी।
जो बिल्डर है, आज सबको सुपरटेक का नाम, सुपरटेक का मालिक का नाम पता है, मगर नोएडा अथॉरिटी में कौन थे, कौन अनुमति दिया, टाउन प्लानिंग डिपार्टमेंट में कौन था, और और कोई रास्ता नहीं था।
वही।
लोगों को रहने दीजिए मकान में, आप सजा दीजिए, कंपनी को सजा दीजिए, आप अधिकारी को गिरफ्तार कीजिए। Was this the best choice, best decision?
देखिए ये कहना लॉ is supreme, सभी अलग अलग देश में रूल ऑफ लॉ होना चाहिए, कानून की का, कानून को ओवरलुक कोई नहीं करेगा, जो भी करेगा उसके ऊपर कानून होगा। ये इसका मतलब हाँ, above everyone.
The law is above no man.
So this is the thing. ये कहीं इंडिया एक सॉफ्ट कंट्री के रूप में उभर रहा था, उसके लिए ये मैसेज बहुत ही अच्छा गया है। अगर हम मुझे कहें, मैंने 40 साल सरकार में काम किया, हर तरीके से काम किया, हमेशा हम लोगों को लगता था CAG के दफ्तर में हर गवर्नमेंट के, चूँकि गवर्नमेंट के एक्शंस को और उनके फाइलों का ही परीक्षा हम लोग करते हैं, तो कहीं भी कुछ होता था तो हम लोगों को कमेंट करना पड़ा है। तो लेकिन हम लोगों को लगता था कि ये देश एक सॉफ्ट कंट्री होता चला जा रहा है, यहाँ कुछ भी चलता है, कल्चर है।
तो आप चलिए, तो मतलब आप कह रहे हैं कि ठीक है 500 करोड़ बर्बाद हो गया, किसका भी हो, आपका हूं या ये आपका ये सुपरटेक का हो, मगर एक संदेश जा रहा है, एक मैसेज जा रहा है बाकी लोगों से कि आप भी ऐसे करेंगे तो आपका मकान भी हम टूट सकते हैं।
जी। जी। टूट सकता है,
मगर पैसा किसका है, खर्चा किसका है?
माना इस पे दो राय नहीं है, इस पे दो राय नहीं है कि एक बहुत बड़ा कॉस्ट है करप्शन के लिए। क्यों? अगर करप्शन ये इनिशियो नहीं होता, शुरू में ही नहीं होता, ये अगर शुरू से ही इस पे कंट्रोल किया जाता तो नहीं होता, ये माना एकदम सही है। लेकिन चूंकि ये जनरली माना जा रहा है कि इतनी जगह, हर जगह करप्शन देश में हर जगह व्याप्त है, तो उसको रोकने के लिए एक बहुत बड़ा कदम है। और दूसरा ये, लेकिन ये अपने आप में संपूर्ण नहीं होगा अगर और इसके साथ साथ और एक्शन नहीं लिया जाए।
मतलब ये जो अधिकारी है, नोएडा अथॉरिटी का अधिकारी, इनको सजा मिलेगा?
एकदम मिलना चाहिए। हाई कोर्ट ने भी ऑर्डर किया है। हाई कोर्ट ने अपने आदेश में कहा था उस समय 2014 में जब उन्होंने आदेश दिया था कि साहब तीन महीने के अंदर गवर्नमेंट सैंक्शन करेगी, परमिशन देगी इन सभी अधिकारियों के प्रोसिक्यूशन के लिए।
मगर ये होगा?
सुप्रीम कोर्ट ने भी उसको रिटरेट किया है।
इन लोग का नाम किसी को मालूम नहीं है, कौन कौन थे, कौन कौन सरकारी अफसर थे, और इनके पीछे जो बड़े बड़े राजनेता थे ये कौन थे?
हाँ। आ, नहीं, ये ये रिकॉर्ड्स पे मिल जाएगा। रिकॉर्ड्स पे कुछ तो पता है, सभी को पता है, रिकॉर्ड से बाहर नहीं है। जो उस समय के Noida के अथॉरिटी के अधिकारी थे 2006 से 2009 तक कौन थे, 2010 में कौन थे, 2012 में कौन थे, रिकॉर्ड पे है, लोग जानते हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। और ये कुछ देखिए ना, हम आपके सुपरटेक के बारे में बात कर रहे हैं।
सुपरटेक बहुत बड़ी कंपनी है। ये आज के दिन में बीसों पच्चीसों प्रोजेक्ट्स इनके चल रहे हैं, डिफरेंट सिटीज़ में चल रहे हैं, गुड़गांव में चल रहे हैं, Noida में चल रहे हैं, ग्रेटर Noida में चल रहे हैं, मेरठ में चल रहे हैं, I think so different different sector में है, पच्चीसों प्रोजेक्ट इनके चल रहे हैं, बड़ी कंपनी है। बट हाँ हाँ, पच्चीसों प्रोजेक्ट इनके चल रहे हैं।
कितना बताया आपने? पच्चीस, पच्चीस सौ,
हाँ, पच्चीस सौ नहीं, पच्चीसों, हाँ, पच्चीस सौ प्रोजेक्ट चल रहे हैं, हाँ, ट्वेंटी फाइव प्रोजेक्ट चल रहे हैं।
पच्चीस सौ, अच्छा अच्छा, ट्वेंटी फाइव प्रोजेक्ट कि भारतवर्ष का अलग अलग जगह, राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र और उसके बाहर भी।
हाँ हाँ, डेढ़, अब उसे बाहर भी चल रहे हैं। और <clears throat> इसमें आ, मैं सुपरटेक के बारे में ये कहना चाहूँगा, बट ये इतनी बड़ी कंपनी होने के बावजूद अगर उन्होंने कुछ ऐसा किया जो नहीं करना चाहिए था, जिसमें आ, आपने देखा होगा कि नेशनल टीवी पे उनके एमडी आके ये बोल रहे थे कि हमने वही किया है जो रूल में था। अगर ऐसा होता तो हाई कोर्ट demolition करने के लिए नहीं कहता, सुप्रीम कोर्ट demolition करने को नहीं कहता। लेकिन ये भी सही है कि Noida अथॉरिटी में CAG का रिपोर्ट हम यहाँ पे ये बोलना चाहेंगे, हाँ, या, या ये CAG का ये 500 पेज का रिपोर्ट है जो
हाँ, आप, आप एक बार लोगों को दिखाइए, ये एक मोटा मोटा एक रिपोर्ट है और आप इस विषय के ऊपर प्रोब में भी आपका लेख छपा है।
जी तो
आप देख रहे हैं कि ये जो बीमारी है ये सिर्फ एक कंपनी सुपरटेक नहीं, Noida में बहुत सारे ऐसे कंपनी है।
जी। हाँ। जी जी वही तो मैं कहना था कि ये उनकी एमडी साहब का ये कहना सुपरटेक का कि उन्होंने कोई गलती नहीं की, ये सरासर गलत है।
इस विषय के ऊपर जरा सरल भाषा में समझा दीजिए लोगों को।
तो अगर उन्होंने कोई गलती नहीं की होती तो हाई कोर्ट नहीं बोला होता डिमोलिश करने को, सुप्रीम कोर्ट उसको रिटरेट नहीं किया होता नौ साल के बाद, सात साल के बाद रिटरेट। सो उन, उनकी ये कथन में कि वो गलती नहीं की एकदम गलत है। बट उनकी ये कथन की वही एक नहीं है जो उन्होंने किया है, और काफ़ी लोग हैं उस समय में जो कि वो लोगों ने भी ऐसा किया होगा, उसमें कुछ हद तक सच्चाई हो सकती है। इसके लिए पहली दफ़ा प्रेजेंट गवर्नमेंट ने, और Noida अथॉरिटी काम कर रही है उन्नीस सौ छिहत्तर से, और 24 और करीब करीब अठारह बयालीस चालीस साल के बाद प्रेजेंट गवर्नमेंट ने भारत के CAG को ये परमिशन दिया कि साहब आप Noida अथॉरिटी का ऑडिट कर सकते हैं।
अच्छा, ये पहला बार।
पहले, पहली बार, पहले कभी
इसे, इसे, इससे पहले क्यों नहीं अनुमति मिला?
बार बार से हम मुझे पता है, आई मैं स्टेट्स का पूरा 2003-4 में दो साल ढाई साल CAG के दफ्तर में पूरे कंट्री का स्टेट्स का देखता था, R I S P D R S. उस समय पहला हम लोग के पास एक ऑडिट पर आया था, यूपी प्रिंसिपल एजी ने भेजा था, वो था ग्रेटर Noida में एक गोल्फ कोर्स बनाने का।
तो हम लोगों ने जब उसको पकड़ा था कि साहब 1991-92 का ही था वो केस 2003 और 4 की मैं बात कर रहा हूँ। इतना प्रेशर पड़ा था, मैं केवल इतना ही कह सकता हूँ उस समय मैं बहुत हाँ हम लोगों के ऊपर इतना हाँ ये इतना प्रेशर पड़ा था।
आप लोग के ऊपर दबाव पड़ा कि ये सब मत कीजिए। अच्छा एक मिनट एक मिनट, ये जो जो सरकार, जो राज्य सरकार का जो कार्यक्रम है, ये केंद्र सरकार ऑडिट क्यों नहीं कर पा रहे?
जी।
क्यों आप जैसे CAG है, भारत के नियंत्रक और महालेखा परीक्षक है, आप क्यों नहीं कर पा रहे?
महालेखा पर
ये आप सुओ मोटो क्यों नहीं कर रहे?
नहीं उन हाँ तो ये Noida अथॉरिटी जो डेवलपमेंट अथॉरिटी जब यूपी सरकारों ने, पिछले सभी सरकारों ने ये व्यू लिया था कि उसमें सरकार का पैसा नहीं लगता है, वो लोग सेल्फ जनरेटिंग है।
आपको किसका अनुमति ज़रूरत है?
तो वैसे एजेंसीज के लिए ये प्रोविज़न है कि वो लोग अगर रिक्वेस्ट करते हैं तो CAG ऑडिट कर सकते हैं, लेकिन चूंकि वो consolidated fund of the centre और स्टेट से पैसा नहीं लेते हैं तो उसके लिए CAG डायरेक्ट ऑडिट नहीं कर सकते हैं। लेकिन CAG ने बार बार रिक्वेस्ट किया था ये, लेकिन रिक्वेस्ट पे परमिशन नहीं आ रहा था। तो पहली दफ़ा
कौन कौन अनुमति नहीं दी? वित्त मंत्रालय,
यूपी सरकार, स्टेट गवर्नमेंट ने नहीं दिया था।
यूपी सरकार। अच्छा
पहली दफ़ा स्टेट गवर्नमेंट ने 2017 में रिक्वेस्ट किया भारत के CAG को कि आप Noida अथॉरिटी और सभी अथॉरिटीज का ऑडिट शुरू कीजिए।
अच्छा अच्छा, ठीक है। इस विषय के ऊपर थोड़ा और कहिए।
जी।
ये जो सरकारी अधिकारी है ना, जो इन लोग के पास डिस्क्रेशनरी पावर्स होते हैं, मतलब आप डिस्क्रेशनरी अलॉटमेंट कर सकते हैं, आप विवेक अधीन आवंटन कर सकते हैं जमीन को, इसी से आपका क्षमता आता है।
हम्म।
यही है, ये ये है घूस लेने का एक रास्ता है।
नहीं इस इस पे इस पे मैं बताऊंगा। नहीं, आप जन
क्योंकि मैंने ये भी देखा कि एक मकान बनाने के लिए अब पचास जगह में आपका अनुमति लेना पड़ रहा है, यानी कि सिस्टम में कुछ कमियां हैं।
जी। हाँ, तो इसी पे इसी पे CAG की नई रिपोर्ट करीब तीन साल के ऑडिट के बाद ये 500 पेज का ऑडिट रिपोर्ट बना है और ये पिछले साल नवंबर महीने में राज्य सरकार को दी गई है। ये उन्होंने शायद दिसंबर महीने में इसे असेंबली में ले किया था और इस रिपोर्ट में कुछ बातें कही गई हैं जिसकी आवश्यक रूप से, अति आवश्यक रूप से जितना भी जल्दी हो सके इन्वेस्टिगेशन होने चाहिए। Supertech का जो प्रोजेक्ट था वो 12 एकड़ ज़मीन पे था। इस रिपोर्ट में हजारों एकड़ ज़मीन पे जो इरेगुलरिटीज हुई हैं उसके बारे में कहा गया है।
पचास गुना, पचास गुना,
जी हाँ, पचास गुना। तो ये पचास गुना से नहीं, उससे भी ज़्यादा, उससे भी ज़्यादा, क्योंकि अगर ये बारह एकड़ की ज़मीन थी इनकी और हाँ बारह एकड़ की।
उससे भी ज्यादा। अच्छा बारह। और आपके, आप कह रहे
वहाँ पे हज़ारों एकड़ ज़मीन की।
अच्छा अच्छा मतलब बीस गुना से भी ज़्यादा।
हाँ हाँ या हज़ारों एकड़ ज़मीन पे जो गलती हुई हैं, गड़बड़ियाँ हुई हैं, गड़बड़ी हम या सौ गुना, जो गड़बड़ियाँ अभी भी हो रही हैं एज ऑफ़ टुडे हो रही हैं, उस पे ध्यान देने की ज़रूरत है।
सौ गुना सौ गुना। अच्छा अच्छा।
बहुत ही ध्यान इसलिए मैं कह रहा था कि demolition करना ट्विन टावर का एक स्टेप है, बहुत ही छोटा और अदना स्टेप, ये केवल एक सिंबल है, लेकिन असल काम वही होगा जबकि सिस्टम को ठीक किया जाएगा।
अच्छा अच्छा। अच्छा तो ये सिस्टम ठीक करने के पहले एक दो और सवाल है।
जी।
आपका लेख मैं एक पढ़ रहा हूँ इंफ्रा लाइव में, आपने उसमें साफ साफ लिख दिया कि ये भूटानी ग्रुप का जो प्रमोटर है संचित भूटानी, उन्होंने झूठा शपथ पत्र दिया, फॉल्स एफिडेविट।
जी। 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 जी।
एफिडेविट में लिखा कि जो जमीन का जो पोजीशन का डेट है, लिख, लिखा है फरवरी 2017, मगर उससे नौ साल पहले इनको मिला था। You have expose this in your article. तो ऐसे बहुत सारे उदाहरण होंगे।
ऐसे बहुत सारे उदाहरण होंगे और सबसे दुखद बात है कि सरकार को डिफेंड करने वाला कोई नहीं होता कोर्ट ऑफ़ लॉ में। इस फ़ाइल में दोनों बातें थी। लैंड दिया गया 2007 या 8 में, ये I remember रफली, उसको लीज हुआ, लीज होने के नेक्स्ट डे उसको पोजीशन दिया गया। Director of the company himself took the position ले। So there is no difference, director is signing कि मैं पोजीशन ले रहा हूँ और एकदम अतिक्रमण के बिना ले रहा हूँ, विदाउट एनी इंक्रोचमेंट। और उसके बाद पाँच सालों तक, छः सालों तक किसी ने कुछ नहीं बोला, जबकि वो पाँच साल में वो प्रोजेक्ट कंप्लीट करना था। देखिए होता क्या है, दिक्कत ये हो रही है, मेजर जो दिक्कतें आ रही हैं कि सरकार को डिफेंड करने वाला कोई नहीं रहता है। अब 2008 का केस है, ये बंदा वो खुद नहीं किया, पाँच साल, सात साल, आठ साल उसने कुछ नहीं किया, दस साल कुछ नहीं किया, दस साल के बाद लगा कि उसको तो पूरा पेनाल्टी इंटरेस्ट देना पड़ेगा, तो वो फाइल करता है कि कुछ थोड़ा सा कहीं पे कोई इंक्रोचमेंट, कोई खाली लैंड पड़ा रहेगा, दसियों साल तक पड़ा रहेगा, कोई अगर उसको देखने वाला नहीं रहेगा, तो इसका मिसयूज होना लाजमी है। कुछ फार्मर्स आ गए, कुछ आ गए, उसको बड़ा इशू बना के ही कब्जा कर लिया और उसके बाद आप गवर्नमेंट से बोल रहे हो।
अरे आप तो कब्जा कर लेते हैं जमीन। अच्छा सर सिन्हा साहब, हमारे साथ वक्त थोड़ा कम है, तो आखिरी सवाल मैं आपसे पूछना चाहता हूँ।
तो जी।
आप बिहार का रेरा यानी कि जो रियल एस्टेट का जो नियामक प्राधिकरण, ये संस्था के साथ आपने कुछ साल बिताया, रेरा का क्या भूमिका है और सामने रास्ता क्या है? और ये जो आपने अभी अभी बताया, ये जो समझौता है, जो बड़े बड़े बिल्डर है, उसके बाद अरब काला धन है और इन लोग घूस देते हैं। जो भी सरकार में है, छोटे ऑफिसर से पियन से एकदम सचिव तक सबको घूस खिलाते हैं। और ये ये नहीं, ये आपको मालूम नहीं है भाई, ये सबको मालूम है।
वो मैं नहीं एग्री करता।
और ये ये पैसा घूम फिर के वही राजनेता के पास चले जाते हैं। रास्ता क्या है सब? और रेरा का क्या भूमिका है? ये एक सवाल में दो सवाल मैंने खींचा। और ये these are your closing remarks.
Okay रेरा देखिए, रेरा 2016 में एक्ट आया, real estate regulation and development act 2016। करीब एक दशक से कोशिश करने के बाद पार्लियामेंट के दोनों सदनों में गया, कमेटी बनी, उसके बाद रिपोर्ट रिपोर्ट बहुत अच्छा बना है इसमें तो मैंने एक्ट बहुत अच्छा बना है और उसके एक्ट स्टार्टिंग हुआ है, इससे काफ़ी इम्पैक्ट पड़ा है। लेकिन जो हाँ
कानून का लागू, इम्प्लीमेंटेशन ऑफ द लॉ, कानून लागू हो रहे ठीक तरह से,
हाँ हाँ या हाँ वही वही मैं कह रहा हूँ। तो 2016 में ये स्टार्ट हुआ, 2017-18 में डिफरेंट स्टेट्स ने रेरा की अथॉरिटी का अपॉइंटमेंट किया है। उन्होंने अभी इस, इस काम स्टार्ट हुआ है, इसमें दो राय नहीं है, बट अभी माइल्स आगे जाना है, बहुत इसमें दिक्कतें आ रही हैं।
सफर लंबा है,
हाँ हाँ सफ़र लंबा है और इसमें लेकिन लेकिन एक चीज़ मैं कहना चाहूँगा, जो भी सुपरटेक जैसे चीज़ हो रही है वो स्टेट गवर्नमेंट का रिस्पॉन्सिबिलिटी, वो रेरा नहीं कर पाएगा। RERA is only for the monitoring of the project. अगर प्लान में ही गड़बड़ियाँ हैं, इसमें जो
मतलब ये पूरा राज्य सरकार के
अधीन आता है राज्य सरकार, अब जैसे कि जिम्मेदारी है, क्योंकि नोएडा अथॉरिटी को लैंड देना था, नोएडा अथॉरिटी को प्लान अप्रूव करना था, नोएडा अथॉरिटी को उसका मॉनिटरिंग करना था, नोएडा अथॉरिटी को कंप्लीशन सर्टिफिकेट देना था।
जिम्मेदार है।
तो नोएडा अथॉरिटी ने जो गलतियां की हैं उसकी जांच होनी चाहिए और पूरी तरह से जांच होनी चाहिए, ये अत्यंत ज़रूरत है इसकी।
सिन्हा जी, समय बताएंगे जांच होगा कि नहीं, और ये जो लोग हैं जिसके खिलाफ अदालत में भी बहुत कुछ कहा, इनके खिलाफ कार्रवाई होगा कि नहीं, सजा मिलेगा कि नहीं। धन्यवाद, आपने आपका कीमती समय न्यूज़ क्लिक का दर्शक को दिया। और ये जो नेक्सस है, ये जो समझौता है, जो बड़े बड़े बिल्डर है, पैसे वाले हैं, पूंजीपति है, इसके साथ जो सरकारी अफसर, अथॉरिटी, जो अधिकारी है और इनके जो राजनेता भी हैं इनके साथ, ये गठबंधन भारतवर्ष में कब कमजोर होगा ये समय बताएंगे। धन्यवाद। आप सब देखते रहिए न्यूज़ क्लिक, बटन दबाइए, सब्सक्राइब कीजिए, दान कीजिए। ये गोदी मीडिया नहीं है, ये स्वाधीन पत्रकारिता में विश्वास करते हैं। एक बार और धन्यवाद सिन्हा जी, नमस्कार।